रादे रादे दोस्तों तो यह Jeep Compass गाड़ी है हम Highway पर चल लाएं है चलते चलते गाड़ी में अचानक इसके बाद यह बिलकुल बढ़ी नहीं रही है तो हम इसको दिखवाते हैं मिस्तिरी को कि क्या बताते हैं हम ने तो अपनी तरफ से कोसिस कर ली कुछ समझ में नहीं आया चेकलाइट के साथ सर्विस इंजन दिखा रहा है क्योंकि सर्विस ड्यू हो चुकी है इसकी 500 किलोमेटर ड्यू है और तो कोई प्राप्लम है नहीं अर्लो भीया डीजल भी खतब हो रहा है क्योंकि इसका एवरेज भी काफी कम हो गया है कि 65,197 किलोमेटर चल रही है कि आयल चेंज रिक्वाइड सर्विस बहुत ज्यादा ड्यू नहीं हो यह चारपाम सो 600 किलोमेटर के लगबग ज्यादा चल गई है गाड़ी तो इसमें प्रॉप्लम यह आ रही है कि यह गाड़ी सोग के बाद 120 तक बहुत मुश्किल से चल पा रही है बाकी चलने में कोई दिक्कत नहीं लग रही है बस दिक्कत क्या लग रही है इस पीट की और अबमो आगेजिंग सब्विस चंटर जिसमें इसको हंगिंग करा के नीक्षे की तरफ देखा जा रहा है बाही की से शेकिंग करी जा रही ते क्यों भईया यहां से देखे आयल सा कुछ बह रहा है इसके अंदर से यहां पर भी बता रहे है कि कुछ फाल्ड है और इधर तो फ्रफ के थीक से नहीं दिखा तो हम बाहर की तरफ से देख रहे है पर इधर से भी कुछ दिखाई नहीं दे रहा है कि अंदर क्या प्रॉपलम इसको खुलना ही पड़ेगा प्रॉपलम यहीं पे ही है ग्रिजयन कूल कंडेंसर जो कि यह खराब हो गया है कंडेंसर इसक कि इसको चेंज कर दिया गया है अब गाड़ी एकडम मरिया फिर से चलने लगी है यह एर पूल कंडेंसर गाड़ी के लगा रहता है इस तरह से और गाड़ी सर्विस होके रेडियो चुकी है चेक लाइड भी बंद हो गई है डीजल लाइट हमारी जन नहीं है कि दीजल तो ग कि दिखाने लगा रेंज 63 किलोमेटर दिखा रहा रहा हुटी डीजल की प्रॉप्लम है बैटरी वैले सारी चीजे ओके हो चुकी है और गाड़ी मेरी ओके एकडम तयार हो गई है इस पीड फिर से गाड़ी में अच्छी वली हो गई है अगर आप चैनल पे नए हैं तो चै लिखायात कारएं कड़िशुया पर या। अच्छी चल लिए और जो लोग बैठते हैं फारएं छो लोग कहते हैं कि बहुत अच्छी गारी है और इसमें खासी दिए भी स्पीन में चला अचिक मैं स्लस्ची घन्दोी घन्नेवाद बहें किaina कि